नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए हमेशा ही ज्योतिष शास्त्र से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी हम समय समय पर प्रसारित करते रहते हैं। आज हम आप लोगों के लिए 20 नवंबर 2021 को गुरु ग्रह, हमारे देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन है, यानी कि देवगुरु बृहस्पति अपनी नीच राशि मकर को छोड़कर कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। इस दिन रात्रि को लगभग ग्यारह बजकर बीस मिनट के आसपास इनका समय रहेगा। यहाँ से यह कुंभ राशि में चले जाएँगे। अपनी नीच राशि को, यानी कि मकर राशि उनकी नीचस्थ मानी जाती है, अत्यंत कमजोर मानी जाती है, छोड़ देंगे। तो यहाँ पर को गुरु का राशि परिवर्तन बहुत से लोगों के मन में जिज्ञासा अवश्य ही प्रकट कर रहा होगा कि कैसा हमारे लिए गुरु का राशि परिवर्तन रहेगा। जो लोग ज्योतिष में विश्वास करते हैं, समय-समय पे ज्योतिष संबंधी जानकारी, अपनी कुंडली विश्लेषण आदि करवाते हैं, उनके लिए तो अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पर को गुरु का राशि परिवर्तन सामान्यतः एक ज्योतिष के नजरिए से दो तरीके से देखा जा सकता है। पहला कि गुरु ग्रह, यदि जन्म पत्रिका की बात करते हैं पहले नजरिए से कि जन्म पत्रिका में गुरु ग्रह जिस राशि में परिवर्तन कर रहे हैं, जैसे कि कुंभ राशि, कुंभ राशि का स्थान किस भाव में है, बारह भाव में से कुंभ राशि कहाँ पर को पड़ रही है, और वहाँ पर को क्या गुरु ग्रह की दृष्टि है, गुरु ग्रह स्वयं विराजमान है, यह इसके अतिरिक्त गुरु ग्रह किन भाव के स्वामी है, बहुत कुछ देखा जाता है, तब जाके एक निष्कर्ष निर्णय निकल के आता है कि गुरु ग्रह का राशि परिवर्तन आपके लिए कैसा रहेगा, कहाँ पर को कुंभ राशि बनती है, किस भाव में है और गुरु की स्थिति को देखते हुए। ये तो पहला है जो ज्योतिष के नजरिए से। दूसरा राशि के, सामान्यतः कोई पूछेगा कि भाई गुरु का राशि परिवर्तन, जैसे हमारे लिए फोन आएँगे मेरी मेष राशि है या मेरी मिथुन राशि है या मेरी मीन राशि है, वृश्चिक राशि है, कि गुरु जी कैसा रहेगा, तो वो दूसरा राशि के अनुसार जो आकलन रहता है वह गुरु ग्रह कुंभ राशि में जहां पे जाएँगे वहाँ से आगे को उनकी गणना की जाती है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, कि अभी आपको हम प्रैक्टिकली तौर पे बताएँगे कि कैसा बारह राशियों के लिए रहेगा। किंतु हम आप लोगों से यही कहेंगे कि जो 20 नवंबर को गुरु का राशि परिवर्तन हो रहा है, तो सर्वप्रथम अपने जो आपके निजी गुरुजी लोग रहते हैं, ज्योतिष गुरुजी, उनसे अवश्य ही दिखा लीजिए। कुंभ राशि काफी मजबूत राशि मानी जाती है सिंह राशि की भांति। तो यहाँ पर को गुरु ग्रह अवश्य ही मकर राशि में, भले ही शनि की राशि में ही वह जा रहे हैं, यहाँ पे नीचस्थ माने जाते हैं, किंतु माना जाता है कि कुंभ राशि में गुरु ग्रह काफी अच्छा फल देते हैं। भले ही यह आपके दूसरे भाव में क्यों नहीं बन रही हो, द्वितीय भाव मारक भाव कहा जाता है, अकस्मात धन लाभ दे देगा, भले ही गुरु की स्थिति कमजोर क्यों नहीं हो रही होगी। जन्म कुंडली की एक बात बता रहे हैं, अष्टम में बन रही हो, द्वादश में बन रही हो, छठे में बन रही हो, छठे में शत्रुनाशक माना जाएगा। अगर कुंभ राशि छठे स्थान पर है और जन्म कुंडली में भले ही ग्रहों की स्थिति कमजोर हो रही है, लेकिन कहीं ना कहीं गुरु का शुभ प्रभाव अवश्य ही कुंभ राशि में देखने में आता है। छठे भाव में शत्रुनाशक, अष्टम भाव में रोगनाशक, द्वादश में कोई कोर्ट कचहरी, कोई लंबित चीजें हैं उनसे मुक्तिदायक, लंबी समस्याओं से मुक्तिदायक, हमेशा के लिए छुटकारा प्राप्त करना, कई लाभ भी इसमें देखने में आएगा। ये तो जन्म पत्रिका की बात। बात करते हैं कि सामान्यतः हम अपनी राशि का क्या फल जाने गुरु की कुंभ राशि में राशि परिवर्तन से, गुरु के कुंभ राशि में जाने से हमारी राशि को सामान्यतः कैसा फल देखने में आएगा, जो हमारे वैदिक ज्योतिष में बताया गया है। मान के चलिए कुंभ राशि के बाद मीन, मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, जैसे हम ज्योतिषी लोग आकलन करते हैं आप लोगों का, बताते हैं कि कैसा रहेगा, तो ये चक्र माना जाता है। अब यहाँ पर को लग्न है, अब जिसकी कुंभ राशि है घर में है, अब उस घर में बृहस्पति है, यहाँ पर को बैठे हैं, ये माना जाता है वैदिक ज्योतिष में। तो लग्न में बृहस्पति है, घर को मजबूत करेंगे। यदि जन्म कुंडली में गुरु की थोड़ी भी शुभ स्थिति है तो व्यक्ति अपने घर को मजबूत करेगा। घर को मजबूत करने के आ, का अर्थ है अपने रहन सहन को और अच्छा बनाएगा, डेवलप उसमें लेके आएगा, विस्तार और कई चीजें करेगा और कहीं ना कहीं उसकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, यानी खुद को मजबूत करने वाली स्थिति हर जगह से यहाँ पर को कुंभ राशि के जातकों के लिए रहेगी। अब किसी अब मीन राशि, मीन राशि कुंभ राशि से गुरु से दूसरी राशि बन जाती है, तो ये धन भाव में बन रही है, तो यहाँ पर को मीन राशि वालों के लिए धन से संबंधित काफी लाभ देखने में आ सकता है। अकस्मात कोई ऐसी बात बन सकती है लंबे समय से कहीं पर कोई धन से संबंधित कोई रुकावट आदि पैदा हो रही हो, या परिवार, क्योंकि दूसरा भाव परिवार भाव भी कहा जाता है, मित्र भाव भी कहा जाता है, इसमें कोई समस्या हो तो यहाँ पर को भी हल निकल के आ सकता है। तो कहीं ना कहीं दूसरे भाव, क्योंकि स्वयं की राशि भी है गुरु की मीन राशि, तो कहीं ना कहीं मीन राशि में अत्यंत ही गुरु का शुभ फल जरूर देखने में आएगा। तीसरा भाव मेष राशि, मेष राशि में गुरु की गुरु से कुंभ राशि से तीसरी राशि बनती है, तो तीसरी राशि को मेष राशि बनने से पराक्रम वृद्धि कारक, हिम्मत देना किसी भी कार्य के लिए, जैसे कोई मेष राशि के जातक किसी कार्य के लिए हिम्मत नहीं हो रही हो, और या कोई कार्य करने की क्षमता व्यक्ति के अंदर हो लेकिन आदमी नहीं कर पा रहा हो, कार्य में रुकावट आदि पैदा हो रही हो, या किसी भी प्रकार से व्यक्ति आगे को नहीं बढ़ पा रहा हो। हिम्मत का अर्थ होता है ये कि अगर व्यक्ति को हिम्मत मिलेगी तो आगे को बढ़ेगा, रुकावट यदि पैदा हो रही हो तो वहाँ पर को हटाने वाला गुरु का राशि परिवर्तन जो कुंभ राशि में जाएँगे गुरु अवश्य ही रहेगा। मेष राशि के लिए भी कहीं ना कहीं यह सुफलदायी रहेगा। चौथा वृषभ राशि के लिए चतुर्थ चतुर्थ दृष्टि हो रही है। चतुर्थ यानी कि भूमि, ज़मीन, जायदाद, अटल संपत्ति, अचल संपत्ति में वृद्धि कारक गुरु का कुंभ राशि में जाना माना जाएगा। अब हम सबके लिए शुभ बता रहे हैं, इसके पीछे बहुत से लोग कहेंगे पंडित जी सभी के लिए शुभ बता रहे हैं। देखिए राशियों में क्यों शुभ बता रहे हैं कि कुंभ राशि में एक विशेषता रहती है कि कुंभ राशि में गुरु का फल शुभ ही माना जाता है। कहीं पर से भी हम देखेंगे, अब चतुर्थ भाव में है, भले ही उनके शत्रु की राशि है। अब सामान्यतः अब ये शुक्र कहाँ पर बैठे हैं तो हम नहीं जानते हैं, क्योंकि तो राशि का है, तो जन्म पत्रिका की बात अलग होती। अब ये चतुर्थ भाव शुभ भाव ही है, भले ही शुक्र शत्रु है उनके, लेकिन कहीं ना कहीं भूमि, ज़मीन जाता इसमें वृद्धि कारक रहेंगे। व्यक्ति को नए, जिस व्यक्ति के अंदर किसने कभी कल्पना नहीं की होगी, आप ज़रूर फॉलो करिएगा, वृषभ राशि के जातक ऐसा हो सकता है कि कल्पना नहीं की होगी, कहीं पर कोई व्यक्ति कोई प्लॉट ले सकता है, कोई वाहन ले सकता है, कहीं ना कहीं कुछ नया कर सकता है, अपने जीवन की महत्वपूर्ण चीजों को वह जोड़ सकता है, ऐसा भी देखने में आता है। पंचम भाव जहाँ पर को गुरु की पूर्ण दृष्टि मानी जाती है, अब लग्न से पंचम, सप्तम, नवम गुरु की पूर्ण दृष्टि रहती है। बुध की है, अब बुध भी कहीं ना कहीं शत्रुता है कहीं, लेकिन मिथुन राशि वालों को कहीं ना कहीं त्रिकोण में होने से मिथुन राशि लाभ की ही दृष्टि रहेगी। अब ये तो अलग बात है कि जन्म पत्रिका की स्थिति क्या है, अगर थोड़ी सी भी शुभ स्थिति है मिथुन राशि वालों की जन्म पत्रिका में गुरु ग्रह की, तो अवश्य ही शुभ फल मिथुन राशि वालों को देखने में आएगा। कर्क राशि वालों के लिए जरूर छठे स्थान पर, अब देखिए हम कह रहे हैं कि शुभ फल के साथ अशुभ फल भी कहीं पर देखने में आ सकता है। कर्क राशि जो कि गुरु की उच्च राशि मानी जाती है, कुंभ राशि में गुरु के जाने से यह छठी राशि हो जाती है। भले ही यह शत्रुनाशक रोगनाशक रहेगी, कहीं ना कहीं व्यक्ति को या वर्ष भर चिंतित भी रखेगी, शत्रुओं से, रोग से नाशक रहेगी, व्यक्ति के मन भय जरूर बना रहेगा, लेकिन फिर भी कोई खराब स्थिति देखने में नहीं आएगी। सामने सामने सप्तम भाव सिंह राशि, सिंह राशि के लिए भी केंद्र में है और शुभ ही कहा जाएगा। यदि सप्तम भाव सिंह राशि वाले यदि कोई व्यापारी है, व्यापार जगत से बिलोंग करते हैं, संपर्क रखते हैं, तो उनके लिए काफी अच्छी स्थिति आएगी। दूसरा सिंह राशि वाले, जैसे किसी का कोई सप्तम भाव विवाह का भाव भी होता है, तो सिंह राशि वालों के लिए क्योंकि गुरु का सप्तम कुंभ से सप्तम होना, तो विवाह आदि के कार्य किसी के रुक रहे हैं या कोई अन्य कार्य रुक रहे हैं, शुभ कार्य आदि रुक रहे हैं, तो गुरु की पूर्ण दृष्टि बनी हुई है। अभी अवश्य ही शुभ कार्य सिंह राशि वालों के बनेंगे। सिंह राशि वाले यदि घर का कोई मुखिया है सिंह राशि का, तो उसके परिवार के नीचे के लोगों के भी कार्य बनेंगे। अब इसके अतिरिक्त कन्या राशि गुरु से अष्टम हो रही है कुंभ राशि से, तो यहाँ पर को कहीं ना कहीं अकस्मात जो बड़ी घटनाएँ हैं, अगर गुरु की शुभ स्थिति है जन्म पत्रिका में तो व्यक्ति को बड़ी घटनाओं से बच सकता है, नहीं तो छोटी मोटी समस्याओं का सामना अवश्य करना पड़ सकता है कन्या राशि वालों को। तो कहीं ना कहीं अष्टम होना, देखिए छठा अष्टम द्वादश होना कहीं ना कहीं अपने आप में एक प्रकार से सावधान करने वाला भी है। हम भले ही अच्छा फल आपको बताएंगे, कोई खराब फल किसी और भाव का बताएगा, ये तो अलग अपना अपना आकलन है, किंतु फिर भी ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मारक भाव या त्रिक भाव में जब कभी ऐसी स्थिति हो तो सावधान व्यक्ति को अवश्य रहना चाहिए। जैसे अत्यधिक यात्राएं नहीं करनी चाहिए कन्या राशि वालों ने, जोखिम वाले कार्य जिन कार्यों में व्यक्ति की हिम्मत नहीं होती है, कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, छोड़ देने चाहिए। पूर्ण विश्वास हो उसी को करना चाहिए, किसी पे विश्वास नहीं करना चाहिए। जो पूर्ण विश्वास पात्र है, जिसको पहले से ही जानते हैं, उसी पे हमने विश्वास रखना चाहिए। तो इसी तरीके से कोई भी कार्य करना चाहिए, ठोस करना चाहिए ऐसी स्थिति में। तुला राशि वालों के लिए भाग्य खोलने वाला माना जाएगा। तुला राशि वालों के लिए अकस्मात सफलता वर्ष में मिल सकती है उनको, जो कल्पना विगत वर्षों में उन्होंने नहीं की होगी, क्योंकि कुंभ राशि में गुरु का आप पढ़ रहे होंगे, देख रहे होंगे, कई हमारे गुरुजी लोग बता रहे हैं, तो बहुत अच्छा शुभ फल माना जाता है। वैसे भी तुला राशि के लिए वह अन्य वैसे भी देखा जाए तो इस समय पे आने वाले समय पे यहाँ पर को आपके राहु आने वाले हैं तुला राशि में, तो तुला राशि का आने वाला वर्ष वैसे भी शुभ ही बताया जाएगा। तीसरा वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि में दसम गुरु की दसम दृष्टि बन रही है, तो दसम दृष्टि होने से गुरु के यहाँ पर को राज का भाव माना गया है, मान सम्मान में वृद्धि कारक, यश कीर्ति में वृद्धि कारक यह भाव माना गया। तो वृश्चिक राशि वालों के लिए भी लगभग लगभग गुरु का दसम भाव में होना कहीं ना कहीं शुभ ही माना जाता है। बहुत से ज्योतिष ये मानते हैं कि दस दसवां मतलब कहते हैं गुरु को मतलब नीचस्थ भी बहुत से लोग इसको कह देते हैं, लेकिन तो ऐसा नहीं है। वृश्चिक राशि वालों के लिए भी यह वर्ष लगभग लगभग गुरु का जब तक कुंभ राशि में भ्रमण रहेगा कहीं ना कहीं शुभ फलदायी रहेगा। लाभ धनु राशि, धनु राशि एकादश हो रही है गुरु से, तो कहीं ना कहीं लाभ में अवश्य ही रहेगी। इसके बारे में क्या कहें, एकादश भाव में यदि कोई ग्रह हो या एकादश है जो अपने आप में बहुत अच्छी स्थिति में रहते हैं। मकर राशि वाले जिस राशि को छोड़ के गए हैं तो यहाँ से गुरु का द्वादश होना थोड़ा सा सावधान करने वाला है। जो चीज हमने अष्टम भाव में बताई।
तो वही चीज यहाँ पर को द्वादश में भी ध्यान में रखने वाली बात है, क्योंकि यह व्यय भाव है, खर्च का भाव है। छोटी सी मिस्टेक हमें बहुत बड़ी परेशानियों में डाल सकती है। और वैसे भी अभी अभी नीच राशि को छोड़कर आए हैं, मकर राशि वैसे भी गुरु की नीच नीच राशि मानी गई है, और दूसरा द्वादश में पड़ने से, त्रिक स्थानों में पड़ने से तो मकर राशि वालों को अवश्य ही सावधान रहना चाहिए। गुरु अगर छोड़ के चले भी गए हैं उनकी राशि को, तो कुछ समय उन्होंने अवश्य विष्णु सहस्त्र स्तोत्र का पाठ या गुरु ग्रह का किसी न किसी तरह से जपदान पूजन अवश्य करा लेना चाहिए, या कोई बुजुर्ग ब्राह्मण हो उनके माध्यम से कोई पूजा पाठ आदि अवश्य ही करा लेनी चाहिए। उनको कुछ न कुछ पीला वस्त्र, पीले रंग का कुछ वस्त्र है, अन्न है, और भी कई चीज़ें होती है, फल है, दान अवश्य करना चाहिए, दक्षिणाएं उचित अवश्य ही देनी चाहिए। तो जो ये हमने बताया, जैसे आप लोग हमसे पूछते हैं कि गुरु गुरु जी मेरी कुंभ राशि है, गुरु का जैसे मेरी ये राशि है, गुरु का कुंभ में परिवर्तन कैसा रहेगा, तो वही चीज़ है। जैसे अभी हमने आपसे कहा तुला राशि है, तुला राशि में अभी राहु जाने वाले हैं और यहाँ केतु जाने वाले हैं मेष राशि में, तो तुला राशि के स्वामी शुक्र होते, तो कहीं ना कहीं तुला राशि के लिए स्थिति को हम लोग तो देखते रहते हैं तो अच्छी बन रही है। तो इसी तरीके से और भी राशियों का है। तो अब नया वर्ष आ रहा है, धीरे धीरे हम आप लोगों के लिए पूरे वर्ष का राशिफल हर वर्ष ही लेके आते हैं। अवश्य ही कुछ वर्षों में हम कुछ राशिफल अंतिम की राशियों के नहीं ला पाए क्योंकि कुछ कारणवश, तो इस वर्ष आपके लिए पूर्ण बारह राशियों का राशिफल भी हमारा रहेगा। तो यह एक आंशिक हमारा आकलन था। यदि आप लोगों को पसंद आया तो जरूर आप इसे आगे बढ़ाकर शेयर कर सकते हैं और अधिक जानकारी और पूर्ण जानकारी और विश्वसनीय जानकारी यदि आप अपने गुरुजी से पत्रिका दिखाकर प्राप्त कर सकते हैं, जो कि कहीं ना कहीं आपको बिल्कुल ठोस लगेगी, क्योंकि ये तो एक आंशिक है, किसी पे घटित होगा किसी पे नहीं होगा। तो नए लोगों से आग्रह रहता है जुड़िए Gayatri jyotish Kendra के साथ, काफ़ी अच्छी जानकारी आपको देखने को सुनने को मिलेगी। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।